हेलो फ्रेंट्स वेलकम बेटो माई चानल गार्डन एंटीशा आज फिर से निया वीडियो ले आई हूँ फ्रेंट्स उमीद है कि आप से भी बहुत अच्छे से होंगे तो आज इस वीडियो में दिखाने वाली हो बोगन वेलिया फ्लार्स का आपडेट तो कुछ कियारिंग और देखती रहिएगा सो मेरी चैनल पहली बर देख रहे हैं तो पहले बर बीजित किया है तो प्लीज सब्सक्रेब कर दीजिएगा और बेल आइकोन में भी प्रेस कर लें ताकि हार आने वोले नुटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिल जाए तो देखिए प्रूनिंग कर दिया था तो प्रूनिंग के बाद अभी फीर से इसमें ब्लूमिंग हुआ है देखिए सकती हो कितने अच्छी इच्छी ब्लूम हुई है देखिए बहुत ही खुबसुरत जिसके पास बुगेंबेलिय अभी तक नहीं है तो आप लोग प्लीज एड़ कर दीजिएगा आप लोग तो 12 मन में 12 मन फ्लावर मिलेगा ऐसे भी बुगेंबेलिया प्लांट से भराइटी है बहुत सारे भराइटी का है तो 12 मन में 9 मन आप लोगों को जरूर फ्लावरिंग मिलेगा बुगेंबेलिया से तो देखिए फ्रेंट्स मैंने ये एड़ इंच का पॉड होगा ये तो इसमें ही मैंने लगा के रखा है बुगेंबेलिया तो देखिए मैंने काटिंग से ही ग्रू किया है देखिए सकती हो काटिंग से ही लगाया हुआ है तो और भी मैंने कुछ काटिंग से लगाया है तो लगाने के बाद तो आभी तो मैंने रिपोर्टिंग कर दिया तो आभी ये खूली तेरेस में रखा हुआ है क्योंकि बोगेन बेलिया को बहुत सरे दूप सनलाइट चाहिए होता है तो इसलिए जितना ज़्यादा सनलाइट मिलेगा उतना ही ब्लूमिंग होगा तो देखिए सकती हो छोटी से अभी भी फ्लान है ये मैंने जास रिपोर्टिंग किया है इसमें तो कुछ दिनों से मैंने जादा तो नहीं हुआ तिन चार दिन हुआ है दूप में रखा फिर भी आभी देखिएगा फ्लावट्स पे आया है तो ये भी एक कटिंग है कौन सी कलर है मुझी याद नहीं आभी खिलने के बाद ही पता चलेगा मैंने ऐसे ही बहुत सारे काटिंग से इदर ओदर से लाला के मैं लगाती हूँ ऐसे नहीं कि मैं नर्सरी से भाग बाके ले आती हूँ ऐसे नहीं है तो मैंने काटिंग से ही ज़दा दर मैं ग्रू करवाती हूँ तो ये भी देखिया बहुती प्यारी सी बहुत सारी ब्लूम हुई है और बहुत सारी कलिया अभी ब्लूम होने के लिए बकी है नयानिया कलिया आई हुई है तो ये चितरंग आया था तो उस ताइम बहुत साइकलोन के वज़े से मेरा इतना बरा बरा जो थूका हुआ है फोल इतना थूका जैसा बरा बरा वो सब तूठके गिर गया नहीं तो और भी ये प्लांट्स भरा हुआ लगता था मुझे तो कुछ जो छोटा-छोटा फ्लार्स थी तो अभी ये खिला है बहुत सारे करके तो ये तो मेरा ये पिंचिंग किया है मैंने प्रोन किया प्रोन के बाद अभी ये कलिया आना शुरू हुई है कुछ तो फ्लारिंग भी हुई है तो देखे सकते हो और ये जमीन में लगाया हुआ है जमीन में नहीं पोट्स में ही लगाया हुआ है मगर ये नीचे जमीन में ऐसे रखा हुआ है तो देखी सकते हो कितनी सारे ब्लूम हुआ है तो पहले खाज ध्यान रखना होगा आप लोगों को ऐसे फ्लावरिंग लाइने के लिए सानलाइट का आप लोगों पहले ख्याल रखना होगा फूल सानलाइट में रखना पड़ेगा आप लोगों को और इसके बाद watering watering ऐसे ही देना है आप लोगों को जब पानी बिल्कुल सुख गया हो तो बिल्कुल मित्ती सुख गया है तो उस ताइम में आप लोगों को पानी दालना है तो हमेशा moisture रखना है और बहुत ज़यदा पानी दालने से यह fungus लग जाएगा बहुत जल्दी फांगस भी लग जाती है ये बूगेन भी लिया तो इसलिए पाने का खास ध्यान रखना है आप लोगों को और इसके बाद फ्लावरिंग बहुत सारे फ्लावरिंग मिलने के लिए आप लोगों को तो थूरा सा पानी का जो फर्टिलाइजर है वो आप लोग डालना होगा जैसे कि और्गयनिक फर्टिलाइजर आप लोग डाल सकते है बर्मी कमपोस, नीम खोल और ये मस्टर केग वो सब आप डाल सकते है तो गुबर का खाट भी आप लोग डाल सकते है काउदां कमपोस जो बिल्कुल पूराना वाला एक साल का जो बिल्कुल ब्लैग हो गया हो तो ऐसा काउदां कमपोस आप लोग एड़ कर सकते है उसमें से बहुत अच्छे फ्लावरिंग आप लोगों को मिलेगा तो और chemical fertilizer आप लोग यूज करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं जैसे कि DAP अगर आपके pots का size 8 inch, 10 inch, 12 inch ऐसा है तो आप लोग pots का size wise आप लोगों को DAP का जो दाना है वो दालना पड़ेगा अगर 8 inch का pot है तो 8 ही डाले, 10 inch का है तो 10 ही डाले, 12 inch का pot है तो आप लोग 15 का दाना आप लोग डाल सकते हैं DAP का और super phosphate आप लोग जोरूर डाले तो इसमें flowering बहुत जादा होंगे अगर आपका plants बहुत भूशी है, बहुत branches है, पतिया भी बहुत हेल्दी है अभी भी flowering नहीं आ रहे हैं तो ऐसे में आप लोग पानी देना तूरन बन कर दीजिए दू तीन दिन के लिए आप लोग पानी देना बन कर दीजिए तो उसके बाद plants को क्या होगा थूरा सा मूर्चा जाएंगे तो पतिया अपने आप गिर जाएंगे सब ज़्यादा तो नहीं गिर जाएंगे थूरा बहुत गिर जाएंगे और इसके बाद आप लोग defoliation भी कर सकती है खूद ही पानी आपको राखिए जैसा आप क्यार करती हैं हमेशा वैसे ही मागर ये पतिया को तो 50% आप लोग चाहे तो गेतूर के फेक भी सकते हैं तो ऐसा करने से उम्मित रखती हूँ बहुत जल्दी कलिया आ जाएंगे अपकी बोगिन बेलिया प्लांट्स में तो जैसे मैंने क्यार करती हूँ हमेशा है से वैसे ही मैंने आप लोगों को बताया है तो थोड़ा से लेंग्विज के प्रोब्लिन के वज़े से शायद मैं बहुत अच्छी से आप लोगों को समझा के नहीं दे पाया हूँ अगर ऐसा हुआ है तो आप लोग प्लीज कमन कीजिएगा अगर कुछ भी बात आप लोगों को समझ में नहीं आया है तो मुझे ज़रूर कमन करके बता सकती है आप लोग मैं सही तरीका से आंसर देने के ज़रूर कोशिस करूँगी तो यही है तो कैसा लगा मेरा वीडियो आप लोग प्लीज कमन में ज़रूर बतायेगा लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा तो देखिए इस प्लांट्स में भी यह प्रूनिंग के बाद आभी बहुत सारी कलिया इसमें आई हुई है तो फूल ब्लूमिंग तो नहीं हुआ है अभी तक तो कुछ दिन और लग जाएंगी तो कुछ दिन बाद फूल अपडेट फिर से आप लोगों को दूंगी तो यही है तो जैसे जैसे मैंने क्यार किया है वैसे ही मैं आप लोगों को बताया है और मुझसे भी बहुत ज्यादा आप लोगों को मालूम है तो प्लीज मुझे कमेंड में जरूर बताएगा बहुत महरबने होंगे आपके तो सीख रही हूँ तो इसलिए मुझे जितना भी मालूम है जितना भी पता है वो सब आप लोगों के साथ आप लोगों के साथ शेर कर रही हूँ तो यही है मेरा आज का वीडियो तो इतनी समय से मेरा वीडियो देखने के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्याबाद थेंक यू सो मॉज एन बाई बाई